जी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ सब बढ़िया होंगे। इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे GUL vs EMI यानी कि Gulf Giants versus MI Emirates की टीम के बीच में, जो यहाँ पे UAET20 या फिर आप लोग कह सकते हो कि भाई ILT20 का मैच नंबर 26 खेला जाएगा। इसको कवर करने वाले तो वीडियो आपको कंप्लीट वॉच करना है। डिटेल में सारी चीज़ें कवर करेंगे, चाहे वो दोनों टीम्स के प्लेयर्स के बैटिंग ऑर्डर की बात हो या फिर आप लोग अपनी टीम में कौन से ग्यारह प्लेयर्स को बैक कर सकते हो, प्लेयर की रिसेंट फॉर्म किस प्रकार की रही है, इस मैच में आप लोग अपनी टीम में कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी पे कौन से प्लेयर्स को लेकर चलोगे, ट्रंप कार्ड प्लेयर के रूप में किसको ट्राई कर सकते हो, मतलब ऐसे प्लेयर जिनका सिलेक्शन कम है लेकिन वो प्लेयर कहीं ना कहीं इस मैच में एक अच्छी और इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए बन सकते हैं। तो सारी चीजें कवर करेंगे, वीडियो आपको कंप्लीट वॉच करना है। सबसे पहले एक चीज आपको बता दूं, ईएमआई की जो टीम है दोस्तों ये देखो ऑलरेडी क्वालिफाई कर चुकी है और पॉइंट्स टेबल में नंबर एक की पोजीशन पे है। जबकि अगर मैं दूसरी साइड बात करूं गल्फ जायंट्स की टीम की, तो ये टीम अब तक अपने आठ मुकाबले खेल के चार मुकाबले ऑलरेडी वोन कर चुकी है। तो गल्फ जायंट्स की जो टीम है इनका भी परफॉर्मेंस काफी बढ़िया है, लेकिन देखो अब तक ये टीम क्वालिफाई नहीं कर पाई, लेकिन ईएमआई यहाँ पे ऑलरेडी क्वालिफाई कर चुकी है। तो डिटेल में सारी चीजें कवर करेंगे, वीडियो आपको कंप्लीट वॉच करना है। सबसे पहले चैनल पर नहीं हो तो यार सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए, आने वाले किसी भी मैचेस के वीडियोस आपको मिस नहीं करनी। वीडियो पसंद आए तो दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर से कर देना। Telegram Channel के साथ में नहीं जुड़े तो जल्दी से जाइए और टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए। इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाइए, सबसे ऊपर टॉप में पिंड कमेंट है, लिंक आपको वहां पे मिल जाएगा, उसके ऊपर क्लिक करना और टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना। कोई भी अपडेट्स होंगे टॉस होने के बाद, फाइनल टीम में अगर लास्ट मोमेंट पे कोई भी चेंजेस वगैरह किए जाएंगे, आपको सारी update after toss Telegram channel पर जरूर अपडेट की जाएगी। तो कमेंट सेक्शन और वीडियो को डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप लोग वहां से Telegram Channel को ज्वाइन जरूर से कर लीजिए। अब यहाँ से बात करते हैं दोस्तों मैच के बारे में। सबसे पहले वेन्यू की बात करें तो Dubai international cricket stadium Dubai के वेन्यू पे मैच खेला जाएगा। विकेट की बात करते हैं, एक बैलेंस सरफेस आपको देखने को मिलेगा, जहां पे बल्लेबाज और गेंदबाजों के लिए आपको इक्वली हेल्प देखने को मिल जाएगी। ठीक है, अच्छा विकेट हो सकता है तेज गेंदबाजों के लिए, लेकिन स्पिन को भी आप लोग अवॉइड नहीं कर सकते। मेनली वो स्पिनर जरूर पिक कर लेना जो कि अपने पूरे चार ओवर करेंगे, और कौन से वो स्पिन गेंदबाज रहेंगे जो पूरे चार ओवर गेंदबाजी दे सकते हैं वो आपको आगे वीडियो में बताऊंगा। ऐसे स्पिन गेंदबाज टीम में नहीं रखने भाई जिनके ओवर कट हो सकते हैं। ठीक है, वेदर की बात करें, बढ़िया आपको धूप खिली हुई दिखेगी, मतलब पूरा आपको प्रॉपर बीस ओवर का कंप्लीट मैच यानी कि चालीस ओवर, बीस बीस ओवर करके पूरा चालीस ओवर का मैच आपको देखने को मिल जाएगा। पिछले पांच टी ट्वेंटी मैच का एवरेज स्कोर इस विकेट पे लगभग वन फोर्टी नाइन के आसपास है, मतलब आप लोग डेढ़ सौ के आसपास मान के चलो। अगर थोड़ी ज्यादा बेहतर बल्लेबाजी होगी तो इसी विकेट पे एक सौ सत्तर के समथिंग रन इजीली लगाए जा सकते हैं। हालांकि बस स्टार्टिंग में कोई टीम ये सोच के ना चले कि भाई एक सौ अस्सी या फिर एक सौ नब्बे का स्कोर यहाँ पे लगाना है, ठीक है, लेकिन एक सौ पचास अगर एवरेज स्कोर है और थोड़ा अगर अच्छी बल्लेबाजी करी जाएगी तो डेफिनेटली एक सौ पैंसठ एक सौ सत्तर का स्कोर इस विकेट पे इजीली बन सकता है। उसके बाद में बात करें पिछले पांच टी ट्वेंटी में यहाँ पे टोटल सिक्सटी नाइन विकेट गिरे, जहाँ पे फोर्टी फाइव तेज गेंदबाजों ने तो स्पिन ने यहाँ पे केवल चौबीस विकेट निकाले। आप लोग देख पाओगे स्पिन उतना ज्यादा इफेक्टिव नहीं है, लेकिन फास्ट बॉलिंग ने एक तरफा यहाँ पे डोमिनेट जरूर किया। बट स्पिन पे जा सकते हो, लेकिन स्पिन शायद उतने ज्यादा विकेट ना निकाले, दो तीन विकेट अलग चीज है कि भाई मिल जाए, और वो तो नॉर्मल चीज है, इतने विकेट तो मिल भी सकते हैं। ठीक है, ओवरऑल जो चीजें रहेंगी वो फास्ट बॉलर्स के फेवर में जा सकती है। हेड टू हेड की बात करें, दोनों टीम्स के बीच में सिर्फ एक ही मुकाबला हुआ जो कि विन किया भाई ईएमआई की टीम ने। ठीक है, पिछले पांच मैच की फॉर्म देखें तो GUL अपने तीन मुकाबले विन कर चुके, जबकि ईएमआई अपने चार मुकाबले विन कर चुके। मतलब दोनों टीम्स की परफॉर्मेंस आप लोग कह सकते हो कि काफी ज्यादा बढ़िया देखने को मिली। मतलब ये ये वाला जो मैच रहेगा दोनों टीम्स के बीच में आपको काफी बढ़िया मैच देखने को मिल जाएगा। सारी चीजें आपको समझनी है, बैलेंस विकेट रहेगा, थोड़ा अच्छा बल्लेबाजी करी जाएगी, एक सौ पैंसठ एक 170 का स्कोर इजीली लगाया जा सकता है। और जहां पे दोनों टीम, चाहे वो जीजी की बात हो या फिर भैया ईएमआई की टीम की बात हो, बल्लेबाजी दोनों टीम्स की आपको काफी बढ़िया देखने को मिल जाएगी। अभी चलते हैं टीम सिलेक्शन पे। सबसे पहले आएंगे विकेट कीपिंग सेक्शन में। पहली ऑप्शन निकोलस पूरन, जो कि मेरे ऑल टाइम फेवरेट प्लेयर रहेंगे ईएमआई की टीम की साइड से, जो कि आपको थर्ड डाउन बल्लेबाजी देंगे। और अब तक अगर फॉर्म की बात करें निकोलस पूरन की, तो भाई देखो ईएमआई की साइड से निकोलस पूरन ने ना कमाल की फॉर्म दिखाई है। हालांकि टीम की कैप्टनसी भी आपको करते हुए दिखेंगे। और इस सीजन बात करें तो टोटल आठ इनिंग के अंदर दो सौ इकसठ रन ये प्लेयर कर चुका है। काफी तगड़ा और खतरनाक प्लेयर है। जबकि लास्ट मैच में बात करूं पंद्रह गेंद में उनतालीस रन की पारी, सेकंड लास्ट मैच में नौ गेंद में चौबीस रन की नोट आउट पारी बहुत ही बढ़िया थी। एक मैच में तैंतीस रन की गजब की पारी ऑलरेडी खेल चुके, एक मैच में उनतालीस रन की पारी, सैंतीस रन की पारी, मतलब जब भी मौका मिला अपनी टीम के लिए तगड़े रन निकोलस पूरन ने लगाए हैं। तो इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा आपकी स्मॉल लीग की टीम में जरूर आना चाहिए। उसके बाद में जॉर्डन कॉक्स, देखो जॉर्डन कॉक्स भी तगड़ा हार्ड हिटर प्लेयर है, ठीक है। लेकिन अगर इनकी बल्लेबाजी की बात करें जो कि आपको देंगे सेकंड डाउन पे, मतलब दो विकेट गिरने के बाद आपको जॉर्डन कॉक्स यहाँ पे बल्लेबाजी देने वाले हैं और काफी अच्छे प्लेयर है, किसी मैच में परफॉर्म करते, किसी मैच में नहीं करते। लेकिन अगर इस सीजन की बात करी जाएगी तो आठ इनिंग में अब तक टोटल एक सौ तिरपन रन ये कर चुके हैं, जहां पे सिर्फ दो ही मैच ऐसे, जहां पे, सॉरी तीन मैच ऐसे मिलेंगे जहां पे इन्होंने तीस प्लस रन करे, मतलब एक उतार चढ़ाव वाली जो फॉर्म होती है ना वो हमें देखने को मिली। कंसिस्टेंसी के साथ में किसी मैच में रन अब तक ये नहीं कर पाए। कुशल परेरा लास्ट मैच के हीरो थे। अगर ईएमआई की टीम की बात करें क्योंकि सिक्सटी फाइव रन की गजब की पारी थी, बट एक चीज आपको बता दूं कुशल परेरा के बारे में, ये देखो टोटली आपके लक पे डिपेंड करने वाला प्लेयर है, मतलब भाई ये फ्लॉप भी जा सकता है, ये तगड़ी हिटिंग भी करके जा सकता है, ये चीज मान के चलना। ईएमआई की टीम की साइड से आपको ओपनिंग बल्लेबाजी जरूर देगा, लेकिन हिट एंड मिस वाला प्लेयर है, ये चीज मैं आपको पहले क्लियर करके चला हूं, तो जब भी कुशल परेरा को टीम में बैक करो तो ये चीज आपके माइंड में जरूर आनी चाहिए। अब तक बात करें लास्ट मैच में सिक्सटी फाइव रन की पारी, सेकंड लास्ट मैच में फोर्टी सेवन की बढ़िया पारी थी मात्र सत्ताईस गेंद में, एक मैच में चौवन रन की पारी ऑलरेडी खेल चुके, एक मैच में फोर्टी टू कर चुके और एक मैच में तेरह गेंद में बाईस, मतलब अब तक देखो इन्होंने छह मुकाबलों में बल्लेबाजी करी है जहां पे दो सौ तीस रन कर रखे हैं, जबकि सिर्फ एक ही मैच ऐसा जहां पे ये डक्के स्कोर पे आउट होके गए थे, बाकी के सभी मैचेस में कमाल की पारी है, मतलब जो करंट फॉर्म रही है वो कुशल परेरा की बहुत बढ़िया रही है। बट फिर भी आपको बता दूं ये हिट एंड मिस वाला प्लेयर है, ये चीज मान के चलिएगा, ठीक है। आंद्रे फ्लेचर सेम आपको दिखेगा भाई कुशल परेरा जैसा प्लेयर जो कि हिट एंड मिस वाला है, वन डाउन बल्लेबाजी देगा। ईएमआई की टीम के साइड से फॉर्म की बात करें उतनी बढ़िया नहीं है, फिर भी अगर आप लोग रिस्क टेकर हो, अगर अपनी टीम में रिस्क उठाना चाहो तो ही आंद्रे फ्लेचर के साथ में अपनी टीम में जा सकते हो, अदरवाइज मेरे हिसाब से उतना ज़्यादा मैं फिलहाल इनको प्रेफर करके नहीं चलूंगा। हालांकि बहुत तगड़े हार्ड हिटर प्लेयर है नो डाउट, फिर भी बैक नहीं करेंगे भाई, ठीक है। जेमी स्मिथ ओपनिंग बल्लेबाजी देंगे GUL की टीम के साइड से, आप लोग चाहो तो इनके साथ में जा सकते हो। और रिसेंट फॉर्म की बात करें तो एक एवरेज आप लोग कह सकते हो, उतनी कुछ खास फॉर्म तो है नहीं, लेकिन फिर भी अगर आपको बैक करना है तो भाई देखो जेमी स्मिथ के साथ में जा सकते हो। बट देखो अगर आप लोग इस प्लेयर को पांच मैच खिलाओगे ना तो मुश्किल से एक या दो मैच में परफॉर्म करके आपको देगा, ठीक है।
बट फिर भी अगर आपको यहाँ पे जेमी स्मिथ को भाई अपनी टीम में बैक करके चलना है तो आप लोग कर सकते हो। इस सीजन के एक बार इनके फॉर्म में आपको बता देता हूँ, आठ इनिंग में टोटल 97 ही रन है, उतनी बढ़िया फॉर्म नहीं है और किसी भी मैच में कुछ खास रन नहीं है। सिर्फ पहले मैच में बयालीस रन की पारी थी, बाकी के मैचेस में कुछ खास नहीं कर पाए। तो Jordan Cox, Andre Fletcher, Jamie Smith तीनों आपके लिए यूनिक रहेंगे, किसी को भी ट्राई कर सकते हो, सेफली खेलना है। निकोलस पूरन, कुशल परेरा आपके लिए बेस्ट विकल्प रहेंगे। बैटिंग सेक्शन के अंदर आओगे, जेम्स विंस ओपनिंग बल्लेबाजी, सिमरन हिटमायर जो कि आपको फोर्थ डाउन बल्लेबाजी देंगे। अब हिटमायर देखो टोटली लक बेस्ड प्लेयर रहेगा, ठीक है। क्रिस लिन जो कि उतरेंगे भाई वन डाउन बल्लेबाजी, खतरनाक प्लेयर, रिसेंटली बीबीएल बहुत बढ़िया खेला और कमाल की फॉर्म हमें देखने को मिली थी अगर मैं बीबीएल यानी कि बिग बैश लीग की बात करूंगा, ठीक है। सबसे पहले बात करते हैं जेम्स विंस के बारे में, जो कि जीजी यानी कि गल्फ गाइंट्स GUL की टीम के साइड से ओपनिंग बल्लेबाजी देंगे आपको। लास्ट मैच में बत्तीस रन की पारी थी मात्र अट्ठाईस गेंद के अंदर। इस सीजन बात करें तो आठ इनिंग में अब तक टोटल एक सौ नवासी रन ये कर चुके हैं। उसके बाद में बात करते हैं एक बार क्रिस लिन के बारे में, जो कि GUL की टीम की साइड से आपको वन डाउन बल्लेबाजी देंगे। काफ़ी बढ़िया प्लेयर है, रिसेंट बीबीएल भी इनका बहुत ही बढ़िया जा गया था और अब तक देखोगे तो छह इनिंग में यहाँ पे भी ये टोटल टू फोर्टी फोर यानी कि दो सौ चवालीस रन कर चुके हैं। हर मैच में लगातार रन निकले, सिर्फ अगर मैं लास्ट मैच को छोड़ दूँ जहाँ पे सिर्फ एक ही रन ये कर पाए थे। ओवरऑल पांच मैच में बहुत ही तगड़ी पारियां इन्होंने खेली है। अंबाती रायडू के बल्ले से लास्ट मैच में अच्छी पारी आई थी, सेकंड डाउन बल्लेबाजी करेंगे, ठीक है। चवालीस के समथिंग कुछ इन्होंने शायद रन करते। अगर मैं लास्ट मैच की बात करूँ तो आप लोग चाहो अंबाती रायडू के साथ में जा सकते हो और एक ऐसा प्लेयर है जो कि टिक के भी विकेट पे बल्लेबाजी दे सकता है, जो कि इनका सबसे बड़ा प्लस पॉइंट रहेगा, ये मान के चलिएगा, ठीक है। तो अंबाती रायडू आपके लिए एक बढ़िया विकल्प हो सकते हैं, सो चाहो आप लोग अपनी टीम में बैक कर सकते हो। इस सीजन की एक बार इनकी फॉर्म आपको बता देता हूँ, पांच इनिंग में अब तक ये टोटल हंड्रेड रन कर, कर चुके हैं, जहाँ पे लास्ट मैच में चवालीस रन की पारी, लेकिन वो अड़तीस गेंद के अंदर आई थी, ठीक है। सेकंड लास्ट मैच में तेईस रन करे थे, बट वो तीस गेंद के अंदर, मतलब एक रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ में बल्लेबाजी कर सकते हैं, ज़्यादा लंबी हिटिंग की कोशिश नहीं रहेगी। ट्राई करना चाहो कर लेना। टिम डेविड की बात करें जो कि आपको देंगे फोर्थ डाउन बल्लेबाजी ईएमआई की टीम की साइड से। अब देखो टिम डेविड आपके टोटली लक पे डिपेंड करने वाला प्लेयर रहेगा, ठीक है। बहुत तगड़ा हार्ड हिटर बल्लेबाज है, गेंदबाजी टीम चाहे बीच में एक दो ओवर निकलवा भी सकती है, वो भी ध्यान में रखिएगा, लेकिन जरूरी नहीं है कि भाई गेंदबाजी दे। तो सिर्फ आप लोग एज ए बल्लेबाज टीम में बैक कर सकते हो। और इस सीजन अगर फॉर्म की भी बात करेंगे तो छह इनिंग में टोटल एक सौ अट्ठाईस रन इनके बल्ले से निकले, जहां पे कुछ खास पारियां नहीं। एक मैच में पंद्रह गेंद में इकतालीस रन की गजब की पारी थी, बाकी उतना इंपैक्टफुल नहीं दिखे। अगर बाई चांस मान लीजिए ईएमआई के विकेट जल्दी गिर जाते हैं तो भाई आपके लिए टिम डेविड जरूर थोड़ा सा इंपैक्टफुल प्लेयर बन के जा सकते हैं। तगड़े हार्ड हिटर प्लेयर है, रन्स भी आ सकते हैं, फ्लॉप भी जा सकते हैं, वो चीज़ आप लोग ध्यान में रखिएगा। नीचे आओगे वसीम मोहम्मद जो कि करेंगे ओपनिंग बल्लेबाजी, ये देखो यूएई के प्लेयर है, ये चीज़ आपको क्लियर कर दूं। और ईएमआई की साइड से ना ओपनिंग बल्लेबाजी देंगे। सो अब डिपेंड आपके ऊपर करता है कि आप लोग मोहम्मद वसीम को ट्राई करते हो नहीं करते। सीधी सीधी एक चीज़ बता दूं भाई, आपको डायरेक्ट हिटिंग करते हुए दिखेंगे, ठीक है। आठ इनिंग में 248 यानी कि 248 रन ये कर चुके हैं। फिर भी अगर आपको बैक करना अपनी टीम में कर सकते हो, लेकिन लक पे ज़्यादा डिपेंड करेगा, ये चीज़ मैं आपको पहले ही क्लियर कर दूं, ठीक है। फिलहाल मैं दो प्लेयर पिक करूंगा, जेम्स विंस और यहाँ पे क्रिस लिन को। एक बार चलते भाई ऑलराउंडर सेक्शन में, यहाँ पे जी रासमस जो कि आपको मिलेंगे GUL की साइड से, ठीक है।
थर्ड डाउन बल्लेबाजी करी लास्ट मैच में, चार ओवर कंप्लीट गेंदबाजी। अब हर मैच में कितने ओवर करेंगे वो कंफर्म नहीं रहेगा, ये चीज़ मैं आपको क्लियर करके चलूंगा, ठीक है। सबसे पहले रासमस के बारे में अगर इनकी फॉर्म की भी बात करेंगे, जो कि GUL की साइड से आपको थर्ड डाउन बल्लेबाजी भी देंगे, लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया भाई गेंदबाजी इनकी कंफर्म नहीं रहेगी, ठीक है। बल्लेबाजी तीन मैच में केवल सैंतीस रन है, कुछ खास नहीं है, लेकिन गेंदबाजी बात करें दो इनिंग में करवाई और एक विकेट इनके नाम है, लेना चाहो ले सकते हो। जेमी ओवरटन मेरा favourite, all time favourite BBL देख लो, बहुत बढ़िया, हर मैच में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी हम लोग इसको करके चल रहे थे। गेंदबाजी प्रॉपर चार ओवर बल्लेबाजी का मौका मिलेगा, जबरदस्त हिटिंग आपको देके जा सकता है। हालांकि बल्लेबाजी थोड़ा नीचे करेंगे, अगर टीम ऊपर बल्लेबाजी करवा ले श्योरली यार ये बंदा इनके लिए ना काफी इंपैक्टफुल पारियां खेल के जा सकता है। अब डिपेंड करता है GUL की टीम के कैप्टन के ऊपर कि वो यहाँ पे जेमी ओवरटन को किस पोजीशन पे बल्लेबाजी करवाते हैं। देखो खेलेंगे एज ए मेन गेंदबाज, लेकिन अगर मौका मिलता है बल्लेबाजी का तो डेफिनेटली वहां पे हिटिंग दे सकते हैं, नो डाउट, ठीक है। तो वो प्लेयर आपको दिखेंगे यहाँ पे। अगर मैं GUL की साइड से बात करूंगा किसके बारे में, जेमी ओवरटन के बारे में। गेंदबाजी जो रही है वो भी इनके अब तक हमें काफी ज्यादा बढ़िया देखने को मिल पाई है, सो आप लोग अपनी टीम में इनके साथ में जरूर से जा सकते हो, कोई इश्यू नहीं है। इस सीजन अगर मैं इनके फॉर्म की बात करूं तो देखो छह इनिंग में बल्लेबाजी का मौका मिला जहां पे 86 रन इन्होंने करे, ज्यादा बल्लेबाजी मौका मिला नहीं है, लेकिन गेंदबाजी की बात करें तो छह इनिंग में अब तक ये टोटल छह विकेट भी निकाल चुके हैं, बढ़िया प्लेयर है, ठीक है। ऑडियंस में थोड़ा नीचे जाएंगे बल्लेबाजी में, उतना प्रेफर अभी नहीं करूंगा, गेंदबाजी इनकी कंफर्म नहीं है, किसी भी मैच में चार ओवर डालते, किसी भी मैच में एक ओवर करवा सकते हैं, तो वो थोड़ा सा आपके लक पे चीजें चली जाएंगी। आयान अफजल खान जो कि फिफ्थ डाउन बल्लेबाजी देंगे, गेंदबाजी बेस पे भी चाहो ट्राई कर सकते हो, लेकिन इनसे ज्यादा बेहतर ऑप्शन आपको मिल जाएगी, सो मैं अभी इनको उतना प्रेफर करके नहीं चलूंगा, ठीक है। बॉलिंग सेक्शन के अंदर आएंगे एक बार ट्रेंट बोल्ट रहेंगे, क्रिस जॉर्डन रहेंगे, डोमिनिक ड्रैक्स के साथ में जा सकते हो। अकील हुसैन ने लास्ट मैच में पूरे चार ओवर नहीं करवाई, ये चीज ध्यान में रखना। हालांकि बढ़िया स्पिन गेंदबाज, अगर टीम पूरे चार ओवर करवाए तो विकेट टेकिंग गेंदबाज के रूप में आपको खेलते हुए दिखेंगे। फजल हक फरूकी लास्ट मैच के हीरो, चार विकेट निकाल दिए, ठीक है। फजल हक फरूकी किसी किसी मैच में चलते भाई। उसके बाद में ब्लेसिंग मुजारबानी जो कि खेले थे as a substitute last match में। नीचे आओगे तो यहाँ पे जुबैर आपके पास में ऑप्शन रहेगी। मोहम्मद रोहित खान ने भी लास्ट मैच में पूरे चार ओवर नहीं करवाए थे, स्लैम खेल ने पूरे चार डाले लास्ट मैच में, तो भाई गेंदबाजी में विकल्प बहुत सारे रहेंगे बिकॉज इनके पास में एज ए सब्स्टिट्यूट खेलने वाले प्लेयर भी अवेलेबल है, ठीक है। लेकिन मेरी जो चार पिक्स रहेंगे वो रहेंगे फजल हक फरूकी, अकील हुसैन। अकील के बारे में बता दिया, चार ओवर लास्ट मैच पूरे नहीं करवाए, लेकिन अगर पूरे चार डालते भाई इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, विकेट टेकिंग गेंदबाज है, बल्लेबाजी बैकअप दे सकते हैं अगर बल्लेबाजी का मौका मिलता है तो, ठीक है। यहाँ से क्रिस जॉर्डन, ट्रेंट बोल्ट तो इंपॉर्टेंट रहेंगे नो डाउट, और ट्रेंट बोल्ट शुरुआती झटके भी दे सकते हैं अगर बात करें GUL की टीम को, क्योंकि इनके पास में स्विंग बहुत ही बढ़िया आपको देखने को मिल जाएगा। EMI की गेंदबाजी थोड़ी ज़्यादा बेहतर मुझे देखने को मिल पा रही है, और अगर मैं ट्रेंट बोल्ट के इस सीजन की बात भी करूँ ना तो इन्होंने काफ़ी अच्छी फॉर्म दिखाई है, आठ इनिंग में तो टोटल ये तेरह विकेट ले चुके हैं। शुरुआती झटके GUL की टीम को लगा सकते हैं, ये चीज़ आप लोग मान के चलिएगा। क्रिस जॉर्डन जो कि अपनी स्लोअर वंस का बढ़िया यूज कर सकते हैं, ज़्यादा इंपैक्टफुल हो सकते हैं जब अगर GUL की टीम पहले गेंदबाजी करने उतरती है, ठीक है। अकील के बारे में बता दिया, फजल ने लास्ट मैच में चार और अब तक काफी अच्छी गेंदबाजी करवाई है। तो मेरी टीम में देखोगे नौ प्लेयर आ चुके हैं, अब दो प्लेयर आपको पिक करने हैं। यहाँ से आप लोग चाहो जी रासमस को जा सकते हो, साथ में बल्लेबाजी गेंदबाजी दोनों आपको करके देंगे। यहाँ से बैटिंग सेक्शन से हिटमायर आपके लिए विकल्प रहेंगे, अंबाती रायडू को ट्राई कर सकते हो, टिम डेविड आपके पास में ऑप्शन है, वसीम मोहम्मद जो कि टोटली हिट एंड मिस वाले प्लेयर है, ये ध्यान में रखिएगा। और विकेट कीपिंग सेक्शन से अब आप लोग जॉर्डन कॉक्स के साथ में, आंद्रे फ्लेचर के साथ में या फिर जेमी स्मिथ, या फिर कोई एक एक्स्ट्रा गेंदबाज आप लोग अपनी टीम में बैक करना चाहो कर सकते हो। मैं फिलहाल रायडू को उठाऊंगा एक बार, तेरह परसेंट सिलेक्शन में थोड़ा सा डिफरेंशियल पिक के साथ में मैं जाऊंगा, हालांकि हो सकता है मैं ये आफ्टर टॉस चेंज भी कर दूं, लेकिन अभी अंबाती रायडू को टीम में बैक करेंगे। ग्यारह प्लेयर की टीम अपनी क्रिएट हो चुकी है दोस्तों, जो कि मैं आपको यहाँ से दिखा देता हूँ। मेरी टीम में ग्यारह प्लेयर आ चुके हैं। चेंजेस का होंगे वो एक चीज़ बता दूं, अंबाती रायडू पे चेंज हो सकता है, यहाँ से भैया वसीम मोहम्मद, ये दो प्लेयर पे मैं रोटेशन कर सकता हूँ आफ्टर टॉस, किसी भी प्लेयर को इनकी जगह पे टीम में इंक्लूड कर सकता हूँ और उसकी जो अपडेट आपको फिर मिलेगी वो मिलेगी हमारे Telegram Channel पर, जिसका लिंक आपको नीचे कमेंट सेक्शन में चाहिए, सबसे ऊपर टॉप में पिंड कमेंट है वहाँ पे मिल जाएगा, सिंपली क्लिक करिए और टेलीग्राम को जरूर आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि टॉस के बाद फाइनल टीम आफ्टर चेंजेस आपको वहीं पे मिलेगी, ठीक है। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की बात करें तो जेमी ओवरटन मेरी पहली चॉइस रहेंगे, उसके बाद में यहाँ पे निकोलस पूरन बहुत बढ़िया विकल्प है, नो डाउट आप लोग क्रिस लिन को भी ट्राई कर सकते हो अगर ज़्यादा सेफली खेलना है, ये तीन प्लेयर अच्छे विकल्प है। गेंदबाजी में देखोगे तो ट्रेंट बोल्ट भाई शुरुआती झटके दे सकते हैं, ईएमआई की साइड से पहला डिफरेंशियल पिक रहेगा कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी का। GUL पहले गेंदबाजी करती है, आप लोग यहाँ पे क्रिस जॉर्डन को ट्राई कर सकते हो क्योंकि डेथ में जाके थोड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से टोटल ऑप्शंस बता दूं, Nicholas Pooran, Chris Lynn, Jamie Overton, Trent Boult, Chris Jordan, ये कुछ बेहतर ऑप्शंस रहेगी कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के। अपना कैप्टन वाइस कैप्टन इनमें से पिक करके चल सकते हो। चेंजेस क्या करूंगा वो चीज़ आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, या फिर कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी में भी कोई चेंज होगा तो आफ्टर टॉस आपको फाइनल टीम Telegram Channel पर जरूर अपडेट की जाएगी। तो ज्वाइन कर लीजिए फटाफट Telegram Channel को, कमेंट सेक्शन में जाइए, सबसे ऊपर आपको पिन कमेंट मिलेगा, वहाँ पे लिंक है, उसके ऊपर क्लिक करना और टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना। उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपने कंप्लीट वॉच किया होगा। भाई पसंद आए तो यार वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर ऑन कर लीजिएगा, आने वाले किसी भी मैचेस की वीडियोज आपको मिस नहीं करने। मिलते हैं दोस्तों अगले मैच की वीडियो में। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग इस मैच में एक बढ़िया टीम सिलेक्शन करोगे और आपकी टीम अच्छा परफॉर्म जरूर करेगी।